हाय दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं बहुत ही मज़ेदार सी ये paneer butter masala की ऐसी रेसिपी जिसको खाने में एकदम रेस्टोरेंट जैसा ही टेस्ट आएगा। बनाने में एकदम इजी और खाने में बहुत ही टेस्टी। तो चलिए कैसे बनाना है देख लेते हैं। तो नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सभी का prajapati radha kitchen में। तो यहाँ मैंने लिया है 250 ग्राम paneer, दो मीडियम साइज़ के प्याज, तीन टमाटर और तीन हरी मिर्च। इस सब्ज़ी को बनाने के लिए हमें यहाँ पे लाल वाले टमाटर का इस्तेमाल करना है, इससे हमारी सब्ज़ी में बहुत ही अच्छा सा कलर आएगा। अब टमाटर को बड़े बड़े टुकड़ों में कट कर लेंगे और इसे मिक्सचर जार में डाल लेंगे। साथ ही डाल दिया है तीन जो हरी मिर्च ली थी उसको बड़ा बड़ा साइज़ में कट कर लिया है। अब इसी टमाटर में डाल देंगे एक चौथाई चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और इसका फाइन पेस्ट बना करके तैयार कर लेंगे। तो ये लीजिए पेस्ट हमने यहाँ पे तैयार कर लिया है। अब हम यहाँ पे लेंगे एक कढ़ाई और उसमें डालेंगे दो बड़े चम्मच तेल। तेल जैसे ही गर्म हो जाए उसके बाद हम डालेंगे कुछ खड़े मसाले। मसाले में हम यहाँ पे लेंगे एक तेज़ पत्ता और चार हरी इलायची, आठ से दस काली मिर्च। हरी इलायची डालने से सब्जी का टेस्ट और भी बढ़ जाता है। अब हम यहाँ पे डाल देंगे एक चम्मच फाइन चॉप किया हुआ लहसुन। लहसुन को एक मिनट के लिए ऐसे फ्राई कर लेंगे और जैसे ही लहसुन का कलर चेंज हो जाए उसके बाद हम यहाँ पे डाल देंगे फाइन चॉप किया हुआ प्याज। हमें यहाँ पे इसका फाइन पेस्ट नहीं बनाना है प्याज का, तो बस अब हम प्याज को भी कलर चेंज होने तक भून लेंगे। तो प्याज को पकाते हुए हमें यहाँ पे दो से तीन मिनट का समय लगेगा और ये प्याज बहुत ही अच्छे से पक जाएगा। तो ये लीजिए प्याज का कलर चेंज हो चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे एक इंच अदरक का टुकड़ा जिसको मैंने ग्रेट कर लिया है। अदरक को भी हम यहाँ पे थोड़ा सा पका लेंगे जिससे कि अदरक का सारा कच्चापन निकल जाए। जैसे ही अदरक पक जाए उसके बाद अब हम यहाँ पे डाल देंगे हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर और हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर। अब मसालों को हम एक मिनट के लिए अच्छे से पका लेंगे। अब जैसे ही ये मसाले अच्छे से पक जाएं उसके बाद अब हम यहाँ पे डाल देंगे टमाटर और मिर्ची का पेस्ट। अब टमाटर के पेस्ट को हमें यहाँ पे बहुत ही अच्छे से भून लेना है। इसको भूनने के लिए हमें यहाँ पे तीन से चार मिनट का समय लगेगा। तो मीडियम फ्लेम में गैस को कर लेंगे और इसको हम अच्छे से भून लेंगे। तो टमाटर को हम तब तक भूनेंगे जब तक ये किनारों पर तेल नहीं छोड़ देता। अब टमाटर को पकाते समय ही हम इसमें डाल देंगे आधा चम्मच नमक और फिर से इसको नमक डाल करके अच्छे से भून लेंगे। ये लीजिए अब टमाटर को भी हमने यहाँ पे अच्छे से भून लिया है और इसके साइड में किनारे में तेल दिखने लगा है। जैसे ही टमाटर अच्छे से भुन जाए उसके बाद अब हम यहाँ पे डाल देंगे आधी चम्मच धनिया पाउडर और आधा चम्मच जीरा पाउडर। साथ ही डालेंगे थोड़ी सी कसूरी मेथी। अब इन मसालों को भी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और थोड़ा सा भून लेंगे। सब्जी में हम जितने अच्छे से मसाले भूनेंगे सब्जी का टेस्ट उतना ही अच्छा आएगा। अब हम यहाँ पे थोड़ा सा पानी डाल देंगे जिससे कि हम मसालों को जब भूनेंगे तो बिल्कुल भी नहीं जलेंगे।
ये देखिए, सभी मसाले यहाँ पे बहुत ही अच्छे से भुन चुके हैं। अब हम इसमें डाल देंगे काजू का पेस्ट। यहाँ पे हमने आठ से दस काजू लिए थे, जिसको आधा घंटे पहले पा, गुनगुने पानी में भिगो करके रख दिया था। तो काजू का हमें फाइन पेस्ट बना करके ही इसमें डालना है। तो जब ये काजू का पेस्ट आप पकाएं यहाँ पे तो कंटिन्यू इसको चलाते ही रहना है। हमें यहाँ पे इसको चलाते हुए ही पकाना है। जब आप ऐसे ही काजू का पेस्ट डाल करके ये सब्ज़ी बनाएंगे तो इसका स्वाद बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है। कोई यकीन नहीं कर पाएगा कि ये सब्ज़ी आपने ऐसे ही घर पे बनाई है। तो जब ये पेस्ट यानी कि मसाले और काजू का पेस्ट यहाँ पे अच्छे से पक जाए तो हमें गैस की फ्लेम को लो कर देना है और इसको कवर करके दो मिनट के लिए और पका लेना है, जिससे कि इसमें जितना भी ऑयल होगा वो ऊपर आ जाएगा। साथ के साथ ये मसाले बहुत ही अच्छे से पक जाएंगे। अब इन मसालों में बहुत ही अच्छी सी खुशबू आने लगी है। तो अब हम इसमें डाल देंगे अपनी ग्रेवी के हिसाब से पानी। तो इसमें आपको जितनी ग्रेवी रखनी हो उस हिसाब से ही पानी डालें। हम यहाँ पे बस आधी ग्लास पानी का इस्तेमाल कर रहे हैं क्योंकि ये सब्ज़ी थोड़ी सी थिक अच्छी लगती है। तो हमारी यहाँ पे ग्रेवी तैयार होने वाली है। तो ये लीजिए, इसमें भी अच्छे से उबाल आ चुका है और इसे दो मिनट के लिए हम यहाँ पे पका लेंगे। जब ये ग्रेवी देखने में इतनी अच्छी लग रही है तो ये सोचिए खाने में कितनी टेस्टी होगी। तो यहाँ पे हम डाल देंगे आधा चम्मच गरम मसाला और अब ऊपर से डाल देंगे बारीक कटी हुई हरी धनिया पत्ती। धनिया पत्ती डालने से सब्जी की खुशबू और भी बढ़ जाती है। तो अब इसको भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये देखिए, ये ग्रेवी एकदम परफेक्ट कंप्लीट हो चुकी है, यानी कि ये ग्रेवी बन चुकी है। तो आप इस ग्रेवी का टेक्सचर देख सकते हैं, ये एकदम परफेक्ट है। तो इसी तरीके से हमें यहाँ पे इस सब्जी के लिए ग्रेवी बना करके तैयार करनी है। अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और लिड लगा के इसको कवर कर देंगे। अब हम यहाँ पे दूसरा पैन लेंगे और उसमें डालेंगे बटर। हमने यहाँ पे बटर के दो क्यूब का इस्तेमाल किया है। अब हमें यहाँ पे बटर को बहुत ज़्यादा मेल्ट नहीं करना है क्योंकि ये बहुत ही जल्दी से जलने लगता है। तो बटर डालने के बाद अब हम इसमें डाल देंगे paneer. अब इसमें हम बहुत ही अच्छा सा कलर और फ्लेवर देने के लिए paneer में डालेंगे बस दो चुटकी हल्दी और दो पिंच कश्मीरी लाल मिर्च। साथ ही डाल देंगे एक चौथाई चम्मच कसूरी मेथी। साथ ही डाल देंगे एक चौथाई चम्मच नमक। तो इस स्टेज पर ये सभी चीज़ें डालने से इसका कलर तो चेंज होता ही है, साथ में ये इतना टेस्टी लगता है कि आपको बहुत ही पसंद आएगा। अब paneer को हमें यहाँ पे उलटते पुलटते थोड़ी देर के लिए फ्राई करना है, जिससे कि ये paneer में बटर का टेस्ट आ जाए और इसमें एक पतली सी लेयर आ जाए। और जब तक paneer का मॉइस्चर ख़त्म नहीं होगा तब तक हम इसको फ्राई करेंगे।
ये देखिए, इसको फ्राई करते हुए यहाँ पे दो मिनट हो चुके हैं तो paneer का मॉइस्चर एकदम ख़त्म हो चुका है। अब हम इसको एक बार और पलट देंगे। तो ये बहुत ही अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब इससे ज़्यादा हम इसको फ्राई बिल्कुल भी नहीं करेंगे। अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। ये देखिए, ग्रेवी को तो हमने पहले ही तैयार कर लिया है। अब इस paneer को हम ग्रेवी में डाल देंगे और ग्रेवी में डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो आपको यहाँ पे ग्रेवी थोड़ी सी थिक लग रही हो, यानी कि थोड़ी सी गाढ़ी लग रही हो, तो ग्रेवी आप अपने हिसाब से पतली या थोड़ी सी थिक कर सकते हैं। अब हम गैस को ऑन करके इसे दो से तीन मिनट के लिए लो फ्लेम में पका लेंगे, जिससे कि paneer में ग्रेवी का बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आएगा और ग्रेवी का फ्लेवर अंदर तक जाएगा। तो सब्ज़ी भी लगभग यहाँ पे दो मिनट हो चुके हैं, ये अच्छे से पक चुकी है। तो अब हम ऊपर से डाल देंगे बारीक कटा हुआ धनिया और दो से तीन चम्मच क्रीम। यदि आपके पास ये अमूल क्रीम ना हो तो आप से सिंपल से दूध की मलाई लीजिए, उसको थोड़ा सा फेंट लीजिए और ऊपर से ऐसे डाल दीजिए। अब क्रीम को भी हम अच्छे से मिला देंगे। तो आप इस सब्ज़ी का टेक्सचर देख सकते हैं, ये देखने में बहुत ही टेस्टी लग रही है। तो आप भी एक बार इस रेसिपी को ऐसे ही ज़रूर ट्राई करें, इसमें एकदम होटल रेस्टोरेंट का टेस्ट आएगा, बहुत ही अच्छी लगेगी आपको ये खाने में। दोस्तों, आपको ये paneer बटर मसाला की रेसिपी कैसी लगी? यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। और यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं या पहली बार हैं तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर दें और अपनी फैमिली दोस्तों में भी शेयर कर दें। दोस्तों, अक्सर हम रेस्टोरेंट में जब खाना खाने जाते हैं तो सबसे ज़्यादा क्या ऑर्डर करते हैं? ये paneer की रेसिपी। जब आप इस तरीके से ये paneer घर पर बनाएंगे तो ये सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। चलिए अब इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं। तो ये लीजिए, एकदम स्वादिष्ट बहुत ही टेस्टी यहाँ पे हमारी paneer बटर मसाला की सब्ज़ी बन करके तैयार हो चुकी है। तो दोस्तों, मिलते हैं आपसे ऐसी ही एक और न्यू रेसिपी के साथ। Thanks for watching, take care, bye bye.